हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार, सदा रहें हमारे साथ, सब्सक्राइब करें तिलक और कोई इस राक्षस की सहायता के लिए अंदर ना सके, परन तो इसने फ्रात्र द्रोह किया है, मेरी रक्षा करने की जगे, इस दुष्ट ने उस कंदरा के मुँपर एक बड़ी सी शिला रखकर उसे बंद कर दिया, अउसर पाकर राज्य पद भी ग्रहन कर लिया, अपने भ झाल झाल भाईया आप हाँ मैं वापस आ गया मैं जानता हूं मेरे जीते जी वापस आ जाने से तुम्हें बहुत कस्ट हुआ होगा हाथ में आया हुआ राज ये जाता दिखाए दिया होगा नहीं भाईया आप मुझे गलत न समझे मैंने ये राज अपनी इच्छा से नहीं लिया मंत्रियों तथा पुर्वासियों ने मिलकर मुझे इस सिंगहासन पर बठाया है अभी इसलिए कि राजा रहित राज देखकर कोई शत्रू इसे जीतने की इच्छा से आक्रमन न कर कि यह राज आपकी धरोहर है यह राज आपका है भाईया मैं आपका वही सेवक हूं भाईया और विश्वास घाती अब ऐसी चिकनी चुपड़ी बाते करके तुझे लज्जा नहीं आती इस पापी को देखो मैं इसको अपना अनुच समझकर अपनी रक्षा के लिए तक यही पहरा देना ताकि जब तक मैं उस मायावी दानों से युद्ध करके उसे मार ना लू और कोई स्राक्षस की सहायता के लिए अंदर ना सके परन्तों इसने प्रात्र द्रोह किया है मेरी रक्षा करने की जगे इस दुष्ट ने उस कंदरा के मुँपर एक बड़ी सी शिला रखकर उसे बंद कर दिया अवसर पाकर राज्य पद भी ग्रहन कर लिया अपने भाई और राजा के साथ द्रोह करके ये मिर्त्यु दंड का पात्र हो गया है अब मैं अपने हाथ हो इसका बत करूँ तो अनुचित नहीं होगा नहीं महराज ये सत्थ नहीं है आज मैं तुझे नहीं छोड़ूगा मैंने कोई विश्वास घात नहीं किया तू लज्ज है तू यहां राजा बनके बैठ गया मैं एक वर्ष तक गुफा के बाहर आपकी आग्यानुसार खाड़ा रहा तू समझा मैं मार्या फिर जब अंदर से लहू की धार निकली और आप बाहर नहीं आए तो मैंने समझ लिया कि दानव ने आपका वद कर दिया है चोड़ूगा नहीं मैं आज जान से मार्या नहीं मैं दानव मुझे भी मार डालेगा और किशकिंधा को उजार देगा तो मैंने एक बड़े पत्थर से उस गुफा का मुझ बंद कर दिया मेरी भूल को शमा करे माहराज मुझे शमा करे माहराज तू समझता क्या है कि तू राजा दू गया किस गिंदा का राज्य होगा धुष्ट पापी कायर भाग के कहा जाता है छोड़ू गोनी की कि आज मै कि राम सुग्रीव से मित्ता करने में राम अनद्वारा हरुन की गई अपनी इस्तरी के उद्धार का तुम्हारा स्वार्थ नहीं छुपा है किन्तो ये प्राणों के भैसे पहारों की खो में मुझ चुपा है पड़ा रहने वाला ये कायर क्या तुम्हारी साहता करेगा बोलो इसके लिए तुम किशकिंदा पती बाली के पास आते तो देखते मैं अब तक उस दुरापना को बांद कर तुम्हारे चड़ों में डल चुका होता सीता को उसने सागर किया तल गहराईयों में आगाश में या पाताल में कहीं पर भी छुपा रखा हो मैं जीदा माता को तुम्हारे हावाले कर देता जिस प्रकार करूरता पूर्वक तुमने बाली का वद किया है उस अनीती को तुम इत्यास के दृष्टी में कभी न्यायों जितना ही ठैरा सकोगे जो जन्दम लेता है वो वश्य मरता है इसलिए मुझे मरने का शोक नहीं है मेरे बाद सुकरीब को भाचे मे लेगा वो अभी अनुचत नहीं है अनुचत इतना ही है कि तुमने मुझे रण भूमी में मेरे साथ बीरों के भात युद करके मुझे नहीं मारा मुझे अधर्म पूर्वक मारा है तुमने, तुमने मेरी निरप्राद हत्या की है, तुम्हारे इस पाप का प्रैश्चित कभी नहीं होगा, राम, कभी नहीं होगा वानर राज, आज मनणोनमुक अवस्था में पहुचकर, तुम जिस धर्म, सतकर्म और नीती की दुहाई दे रहे हो, अपने जीवन काल में उसी धर्म, सतकर्म, न्याय और नीती का विचार तुमने सपने में भी नहीं किया धर्म, अर्थ, काम और लौकिक सदाचार तुम स्वयम ही नहीं जानते हो अचारों द्वारा धर्म के स्वरूप को ठीक ठीक जाने भी नहीं, आज तुम मुझे धर्म का उप्देश देना चाहते हो मेरी निंदा करते समय, तुम मुझे एक अभोध बालक की सामान दिखाई दे रहे हो तुम स्वयम चपल हो, और चंचल चितवाले अजितात्मा वानर तुमहरे मंतरी हैं जिस तरह एक अंधा दूसरे अंधे को रास्ता दिखाए, वैसे ही तुम्हारे चपल मंतरी तुम्हें परामर्ष देते हैं फिर तुम धर्म का विचार कैसे कर सकते हो, धर्म के सुक्षुम सरूप को कैसे समझ सकते हो, धर्म की बात तो दूर रही, अपने अपरे मित बलके मद में चूर होकर, तुमने तो सामान ने लौकिक आचार व्यभार का विचार भी कभी नहीं किया, बड़ा भाई, पिता, तथा गुरु तीनों एक समान पूजनिय माने गए हैं, उसी प्रकार छोटा भाई, पुत्र तथा शिष्य तीनों एक समान माने गए हैं, पुत्र की बधू, अनुच की भार्या, तथा भगिनी के साथ, अपनी कन्या के समान पवित्र संबंद रखना, पारिवारिक, सामाजिक, तथा नैतिक धर्म है, परंतु तुमने कभी किसी मर्यादा का कोई पालन नहीं किया, अपने छोटे भाई सुग्रीव के साथ अन्याय करके, बिना किसी दोश के, उसे निश्कासित कर दिया, और उसके जीते जी, उसकी पत्नी रूमा को, अधर्म और अनीती से, पत्नी की भाती अपने आधिन रखा, ऐसे पुरुष का वद करना ही, उसके लिए उप्योक्त दं तुम्हें ये विदित होना चाहिए कि पर्वतों वन और कानूनों सो युक्त ये सारी पृत्वी, हमें क्शवास्चceğ님 के राजाओं के हैं इस समय क्षुवाकु वंश के राजा भरत है। उन्हें के आज्या का पालन करने वाला और पवित्र क्षुवाकु वंश का वंशदर होने के नाते यहां के पशु, पक्षी, नर, वानर सबके प्रति दयागा भाव रखने अथ्वा उन्हें दंड देने का अधिकार मुझे प सकता। अता हम सब उनी के आज्या से श्रेष्ट धर्म में स्थर रहकर तुम जैसे धर्म ब्रश्ट पुरुषों को विदिवत दंड देते हैं। वाली सत्पुरुषों का धर्म अतिसूक्षम होता है। उसे समझना बहुत कठिन है। इतना समझ लो कि यदि राजा पापी को दंड दे तो पापी उस दंड को भोग कर निश्पाफ हो जाता है। परंतो यदि राजा पापी को उची दंड न दे तो उस दंड का फल राजा को स्वयम भोगना पड़ता है।